इस मूवी के साथ रियल में हुए किस्से जुड़े हुए हैं। अब देखो उनकी बात तो हम इस वीडियो में करेंगे। अब जुड़े भी क्यों ना यार, क्योंकि इसके अंदर कंट्रोवर्सी जो दिखाई गई है, कंट्रोवर्सी इन द सेंस कि भाई जो इसमें इस मूवी में प्रेसिडेंट का मजाक उड़ाया गया है नॉर्थ कोरिया के Kim Jong-un का। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करूंगा the interview movie के बारे में जो 2014 के अंदर आई थी। मूवी की कहानी बताने से पहले आप लोगों को इसके एक थ्रेट के बारे में बता दूं जो इस मूवी को लेकर सोनी पिक्चर्स के पास आया था। सोनी के साथ, सोनी के पास क्यों आया था? क्योंकि सोनी के पास इस मूवी का the interview movie के डिस्ट्रीब्यूशन के राइट थे। और उस वक्त सोनी पिक्चर्स क्या कर रहे थे, वो द अमेजिंग स्पाइडरमैन 3 के ऊपर वर्क कर रहे थे। आप लोगों को पता है कि द अमेजिंग स्पाइडरमैन की दो मूवी ऑलरेडी आ चुकी थी, उसके थर्ड मूवी के ऊपर काम चल रहा था। और तब यह मूवी जो है the interview release होने की कगार पे थी। और इस मूवी में, इस पूरी की पूरी मूवी में जो, जो प्रेसिडेंट है नॉर्थ कोरिया के, द Kim Jong-un, उनका जो पूरी मूवी के अंदर मजाक उड़ाया गया था और लास्ट में उनको कहा गया था कि इनका असैसिनेशन किया जाएगा, इनका कत्ल किया जाएगा। तो इस बात को लेकर नॉर्थ कोरिया का एक ग्रुप था, हैकर्स का एक ग्रुप था, गार्डियंस ऑफ पीस के नाम से। उन्होंने क्या किया, सोनी के जो सर्वर है वो हैक कर लिए, उनकी सारी इंफॉर्मेशन उन्होंने ले ली, काफी सारी मूवीज की इंफॉर्मेशन उन्होंने ले ली कि इनकी स्क्रिप्ट क्या है, और साथ ही साथ जो इंप्लॉइज थे उनकी पर्सनल डेटा, उनकी पर्सनल इंफॉर्मेशन सारी इन्होंने ले ली। और उन्होंने धमकी दी, अगर तुम लोगों ने the interview movie release की और इसमें जो तुमने एक सीन जो दिखाया जाना है असैसिनेशन का, जो नॉर्थ कोरिया के जो लीडर हैं Kim Jong-un का, अगर वो तुमने इसमें दिखाया तो हम तुम्हारी इंफॉर्मेशन जो है वो पब्लिक कर देंगे। तो भाई सोनी माना नहीं, उसने कहा यह देखी जाएगी, उसने रिलीज कर दी और इन्होंने पब्लिक भी कर दी थी इनकी सारी इंफॉर्मेशन, जिस करके द अमेजिंग स्पाइडरमैन 3 जो है वो कैंसिल हुई थी। इसका बाद में एडॉप्टेशन किया गया था एमसीयू के द्वारा, जो आपको कैप्टन अमेरिका सिविल वॉर में फर्स्ट टाइम आपको जो है वो स्पाइडरमैन देखने को मिला था। फिर उसके बाद द स्पाइडरमैन होम कमिंग और इसके बाद एक और मूवी आप देख भी चुके हो। ये तो थी देखो यार इस मूवी से जुड़ी कंट्रोवर्सी। अब इस मूवी में कहानी की बात कर लेते हैं। इसमें दो बंदे होते हैं, एक का नाम होता है डेव, एक का नाम होता है एरन। अब ये दोनों बंदे क्या करते हैं, एक इनका शो होता है जिनके ऊपर ये अजीबो गरीब लोगों का इंटरव्यू लेते हैं या अजीबो गरीब ढंग से इंटरव्यू कंडक्ट कराते हैं। और इधर नॉर्थ कोरिया एक मिसाइल का टेस्ट कर चुका है जो अमेरिका तक को मारने की क्षमता रखता है। अब देखो यार इस चीज को लेकर अमेरिका की सांसें अटकी हुई हैं। वैसे आप लोगों को पता ही होगा कि अमेरिका और नॉर्थ कोरिया के बीच में असल में 36 का आंकड़ा है। वो ऐसा क्यों, देखो थोड़ा सा हिस्ट्री के बारे में बता देता हूं ताकि आप लोगों का इंटरेस्ट बन जाए इस मूवी को देखने में। जब सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म होने की कगार पे था, तब इस जो कोरियन, ये जो ना तो नॉर्थ हुआ करता था ना साउथ कोरिया हुआ करता था, सब एक सिर्फ एक कोरियन पेनिनसुला हुआ करता था। इसके ऊपर अधिकार होता था जापान वालों का। जापान वाले लोग जो इस कोरियन पेनिनसुला के ऊपर आके खेती किया करते थे। जब वहां पर जब विश्व युद्ध सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म होने होना ही था, जहां पर हिरोशिमा और नागासाकी के ऊपर जो जापान के दो शहर थे उनके ऊपर जो परमाणु बम गिराया गया, तब जापान वालों ने ये कोरियन पेनिनसुला छोड़कर अपने देश वापस चले गए। जैसे ही वो देश छोड़कर वापस गए तो इसके ऊपर वाले हिस्से के ऊपर, इस कोरियन के कोरियन पेनिनसुला के ऊपर वाले हिस्से यानी नॉर्थ की साइड के ऊपर, इसके ऊपर अधिकार कर लिया यूएसएसआर ने, जो आज की डेट में रूस रूस कहलाते हैं। तब ये 1991 से पहले यूएसएसआर होता था।
तो और नीचे वाले हिस्से यानी साउथ वाली डायरेक्शन में इनके ऊपर अधिकार कर लिया अमेरिका वालों ने। देखो रूस की जो विचारधारा थी वो थी कम्युनिस्ट, वो आज की डेट में भी है। तो यहाँ पर नॉर्थ में, नॉर्थ की जो डायरेक्शन है यार कहूँ कि नॉर्थ कोरिया जो थी यहाँ पर पनपी डिक्टेटरशिप यानी तानाशाह, और जो डेमोक्रेसी जो थी जहां पर साउथ कोरिया में आई थी तो वहां पर तो यार जब प्रजातंत्र ही रहा। अब देखो नॉर्थ कोरिया और यूएसए के बीच में बहुत सारी चीजें हुई जिसकी वजह से इन दोनों के बीच में जो रिश्ते हैं वो मतलब अच्छे नहीं बने, बहुत ज्यादा खटास हो गई। एक तो जो नॉर्थ कोरिया था वो यूएसएसआर यानी रूस के प्रभाव में था, उसकी विचारधारा थी, इस करके इसकी अमेरिका के साथ नहीं बनती थी, छत्तीस का आंकड़ा ही रहता था। अब क्या हुआ कि भाई ये नॉर्थ कोरिया जो है आए दिन अपने परमाणु परीक्षण कर लेता, ऐसी ऐसी मिसाइल डेवलप कर लेता कि भैया ये अमेरिका को मार के दिखाएगा, और ऊपर से बयान भी ऐसे दे देता कि यार हम तो मरेंगे सनम लेकिन तुमको भी ले डूबेंगे। इस करके भाई अमेरिका वालों की सांस हमेशा से अटकी रहती कि ये यार छुटकू सा देश है, और असल में छुटकू सा देश है और इसने नाक में दम कर रखा है अमेरिका वालों के। और अमेरिका वाले अब देखो यार कोशिश करते थे, थोड़े टाइम पहले तो जो प्रेसिडेंट ट्रंप है वो भी गए थे नॉर्थ कोरिया में, <laughs> इसे Kim Jong-un से, भाई भाई साहब थोड़ा सा ठंडा खेल लो यार, क्यों गर्माहट कर रखी है पूरी दुनिया के अंदर। तो उनको वहां पर शांत सुंत करके आए थे कि यार बैठ जाओ यार, ये परमाणु परमाणु परीक्षण रहने दो। तो अब देखो यार क्या है कि नॉर्थ कोरिया और अमेरिका के बीच में हमेशा ऐसा तनाव सा रहता है, रियलिटी में रहते हैं, और तो वो असल में तो कर नहीं सकते थे, लेकिन मूवी के अंदर देखो एक पहले मूवी आई थी जी आई जो का सेकंड पार्ट आया था, उसमें नॉर्थ कोरिया इन्होंने उड़ा दिया था। अब ये ये जो मूवी आई है the interview, इनमें तो यार भाई साहब इन्होंने हद ही कर दी। जो इनका प्रेसिडेंट है Kim Jong-un, उसका तो भाई जो पूरी भयंकर तरीके से इन्होंने मजाक उड़ाया। अब छोड़ो यार, मैं इसके और डिटेल से नहीं जाता हूँ, आप लोगों को कहानी पर फोकस करवा देता हूँ। अब जो डेव और एरन होते हैं, इसमें एरन के पास कॉल आती है नॉर्थ कोरिया से, उसमें बताया जाता है कि जो Kim Jong-un है वो इंटरव्यू करना चाहते हैं, साथ में इंटरव्यू देना चाहते हैं, मतलब करना जो भी है वो डेव के साथ इंटरव्यू करना चाहते हैं। तो इस चीज की जो भनक है वो CIA को लग जाती है। अब CIA सोचता है कि यार इससे अच्छा मौका क्या लगेगा इस सनकी को उड़ाने का, मतलब मेरी भाषा नहीं है ये उनकी भाषा है, जैसे इसमें डायलॉग बोले गए थे। assassinate करने का ये प्लान बनाते हैं CIA इन डेव और एरन के साथ मिलकर कि भाई साहब इनको मार देना जैसे तैसे, वरना ये खतरा है पूरी दुनिया के लिए। इस मूवी की जैसी स्टार्टिंग होती है, इसकी पहली जो स्टार्टिंग लाइन है जिसमें अमेरिका को बहुत ज्यादा बुरा भला गया गया है, जो नॉर्थ कोरिया की स्टार्टिंग से दिखाते हैं। नॉर्थ कोरिया में एक लड़की जो है वो गाना गा रही है जिसमें वो अमेरिका की पूरी बहुत ज्यादा बुराई कर रही है और बहुत भयंकर भयंकर, मतलब इतना गंदा उसने बोला है। वहां से लेकर इसकी मूवी की एंडिंग तक बहुत ज्यादा हंसी आई थी मुझे। अब यार हंसी तो आनी थी जिस ढंग से इन्होंने रिप्रेजेंट किया, और जो नॉर्थ कोरिया के जो प्रेसिडेंट है जैसे उनका मजाक उड़ाया गया यार, मैं तो मुझे लगता है कि यार हाँ यार उनका गुस्सा होना जायज था, क्योंकि भाई साहब जैसे उनकी इमेज पेश की गई है इसके अंदर रिप्रेजेंट किया गया है उनको पूरा अय्याश नशेड़ी और मतलब क्या रोंदू इंसान ऐसे उनको पेश किया गया। यार ये कुछ ऐसे सीन थे जो मतलब मैं सोच रहा यार ये एक देश के प्रेसिडेंट को तुम एक मतलब पूरी दुनिया के सामने क्या रिप्रेजेंट कर रहे हो, देखकर मुझे हैरानी हो रही थी यार, इतना लेवल जिस तरीके से जिस इंसान ने Kim Jong-un का जो किरदार प्ले किया, उनसे जो हरकतें कराई जा रही थी यार, वो तो यार <laughs> देखने लायक ही थी, मतलब हंसी बहुत आ रही थी उसको देखकर। अब ये जो दोनों हैं डेव और एरन, क्या ये असल में मार पाते हैं या नहीं मार पाते हैं, या फिर अपने आप को कैसे बचा पाते हैं इस नॉर्थ कोरिया से? देखो इसके लिए तो आप लोगों को मूवी देखनी पड़ेगी। इस मूवी में गाली गलौज तो बहुत ज्यादा है, न्यूडिटी है, एक सीन जो है उसमें न्यूडिटी है और उसमें Kim Jong-un भी है। <laughs> उसको देखकर मेरे को बहुत ज्यादा हंसी आई थी। मैं यही सोच रहा था यार क्या हाल कर दिया इंसान का, क्या क्या बना के रख दिया। खैर खैर छोड़ो यार, अगर आप लोगों ने मूवी देख रखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को ये मूवी कैसे लगी। अगर नहीं देखी तो मैं कह सकता हूँ कि यार हाँ यार, आपको एक हंसी मजाक के तौर पर आप इस मूवी को देख सकते हो, जिसमें इसमें दिखाया गया है कि नॉर्थ कोरिया के साथ इन्होंने कैसे मजाक किया। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं दूंगा सेवन आउट ऑफ टेन स्टार। अगर किसी ने देख रखी है तो प्लीज कमेंट करना। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।